हेलो स्टूडेंट, चलिए आज हम फिर से Bsc part 3 के उसी टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं जिसका नाम था Fish Culture। और Fish Culture के अब तक हमने 4 वीडियो देख लिए हैं। ये पार्ट नंबर 5 है, ये पार्ट नंबर 5 है। और जो Fish Culture का पार्ट नंबर 5 है, इसमें आज हम पढ़ने वाले हैं क्या? हम पढ़ने वाले हैं preservation, preservation, preservation method of fish culture. आज का हमारा टॉपिक रहेगा preservation method of fish culture। और इसको हिंदी में आप कहें, कहना चाहें तो क्या कहेंगे? मछलियों के परिरक्षण की विधियाँ। मछलियों के परिरक्षण की विधियाँ, मछलियों के परिरक्षण की विधियाँ। तो आज का हमारा टॉपिक हो गया preservation method of fish culture। आप देखिए कि यदि मछलियों को परिरक्षित नहीं किया जाएगा तो वह शीघ्र ही क्या हो जाएगी, डिकम्पोज हो जाएगी। डिकम्पोज का मतलब अपघटित होने लगेगी और ख़राब हो जाएगी। तो हमें इन मछलियों को ख़राब होने से बचाना है। क्या करना है? ख़राब होने से बचाना है। मछली के मांस में क्या है? प्रोटीन होता है, वसा होता है, खनिज, विटामिन, एमिनो अम्ल, आयोडीन, फास्फोरस और पानी बहुत काफ़ी मात्रा में होता है। मछलियों में कई प्रकार के जीवाणु भी मिलते हैं जो कि मछलियों के मरते ही उसके अवयवों, उसके जो, अ, शारीरिक घटक है, अवयव है, उन पे क्रिया आरंभ कर देते हैं। इसलिए मछली, अ, अ, जो पालन है या मत्स्य जो उद्योग है, फिश इंडस्ट्री है, उसमें फिश प्रिजर्वेशन बहुत ही आवश्यक प्रोसेस होता है। भारत और विदेश में, अ, जो फिश प्रिजर्वेशन है उसके लिए कई विधियों का उपयोग किया जाता है। तो उनमें से कुछ विधियाँ हैं जो कि हम एक-एक करके पढ़ने वाले हैं। सबसे पहली विधि है, पहली विधि हम देखते हैं, उसका नाम है रेफ्रिजरेशन। रेफ्रिजरेशन, और रेफ्रिजरेशन को हिंदी में हम क्या कहते हैं? हिंदी में बोलते हैं प्रशीतन। क्या बोलते हैं? प्रशीतन।
तो रेफ्रिजरेशन की बात करें तो इसमें आप देखिए जो मछलियाँ हमने पकड़ी हैं उनको ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर प्रिजर्व करते हैं। पहली बात तो ये आ गई, संरक्षित करते हैं, क्योंकि इससे कुछ समय के लिए इन्हें सड़ने की प्रक्रिया से रोका जा सकता है। एक तो प्रिजर्वेशन करने के लिए ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड हो गई। अब आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि जब ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड की बात कर रहे हैं तो हम बात करेंगे किसकी, मछली व बर्फ़ की। एक के बाद एक तह लगा करके हम क्या करते हैं, जैसे ये कोई फ़िश है, इस फ़िश को हमने कहाँ रखा, ये हमारी बर्फ़ की एक सिल्ली है, ये बर्फ़ की एक सिल्ली है, इसके ऊपर फिर बर्फ़ की सिल्ली रख दी हमने। तो हम ये कह सकते हैं कि बर्फ़ की सिल्लियों के बीच में दबा करके रखते हैं। बर्फ़ की तहों के बीच में, तहों के बीच इसको प्रिजर्व कर लेते हैं, तो कुछ समय तक हम मछली को सड़ने से बचा सकते हैं। तापमान ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे रखा जाता है और बड़ी मछलियों की आहार ना निकाल करके आ, हम क्या करते हैं, बर्फ़ भर देते हैं। तो पहला प्रोसेस तो ये हो गया सिंपल प्रोसेस कि भाई आ, जो ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर है वो रखो और बर्फ़ की तहों के बीच में मछली को दबा दो। एक दूसरा इसमें जो मेथड है वो क्या निकल के आता है, वो दूसरा मेथड ये निकलता है कि जो लार्ज साइज लार्ज फिश होती है, लार्ज फिश जो होती है उनकी एलिमेंट्री कैनाल को, एलिमेंट्री कैनाल यानी आहार नाल को उनके बॉडी से आउट कर देते हैं और आउट करके इस एलिमेंट्री कैनाल में आइस को भर देते हैं, आइस को फील कर देते हैं। इसको तो हम इन करेंगे और एलिमेंट्री कैनाल को बाहर निकाल देंगे। एलिमेंट्री कैनाल की जगह जो रह जाएगी उसकी जगह हम क्या भर देंगे, बर्फ़ भर देंगे। ऐसा करने करके भी हम जो है फ़िश को प्रिजर्व कर सकते हैं। तो ये हमारा पहला जो है प्रोसेस वो हुआ कि रेफ्रिजरेशन। रेफ्रिजरेशन का मतलब तो आप समझ ही गए, प्रशीतन। प्रशीतन का मतलब होता है ठंडा करना। तो ठंडा किसके द्वारा करेंगे, बर्फ़ के द्वारा, बर्फ़ के बीच में मछलियों को रखेंगे। तो पहला मेथड हो गया आपका प्रशीतन। दूसरा मेथड देखते हैं डीप फ्रीजिंग। डीप फ्रीजिंग दूसरा मेथड कौन सा है, डीप फ्रीजिंग है। अब डीप फ्रीजिंग को हम हिंदी में क्या कहते हैं, हम हिंदी में बोलते हैं गहन हिमीकरण। गहन हिमीकरण, गहन का मतलब तो बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, हिमीकरण का तो मतलब आप सीधा सा समझते ही हैं। पहले मछलियों को भलीभांति से हम क्या करते हैं, धो लेते हैं, फिर लंबी अवधि के लिए इनको डीप फ्रीजिंग में रखते हैं। डीप फ्रीजिंग का मतलब है ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे। तो इनका जो प्रिजर्वेशन है वो जो टेम्परेचर होगा वो टेम्परेचर क्या होगा, तो उस टेम्परेचर को आपको याद रखना है minus thirteen degree centigrade to माइनस ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड, इसके नीचे इनको डीप फ्रीज किया जाता है। अच्छी अवस्था वाली ताज़ी मछली का ही गहन अभिकरण कर सकते हैं हम, पुरानी अवस्था वाली का या जो ख़राब कंडीशन की है उसका डीप फ्रीजिंग नहीं किया जाता। हिमीकरण के पहले मछली के सिर वाले भाग को काट दिया जाता है, आहार नाल निकाल करके मछली को भलीभांति धो लेते हैं। इस विधि के द्वारा मछली को लंबे समय तक रखा जा सकता है। तो इसमें जो फिश है, फिश है उससे दो चीज़ों का हमें ध्यान रखना है। एक तो उसके हेड रीजन को कट कर देते हैं, हेड जो है, एक तो हेड हो गया और दूसरा इसकी एलिमेंट्री कैनाल यानी आहार नाल हो गई, इसको भी कट कर देंगे और इसको भी आउट कर देंगे। और अब उस फिश का प्रिजर्वेशन हम इस टेम्परेचर के ऊपर कर देंगे। तो ये मेथड कहलाएगा आपका डीप फ्रीजिंग मेथड। तो दो मेथड हो गए। अब हम बात करते हैं थर्ड मेथड की। तो थर्ड मेथड देखिए कौन सा है, फ्रीज ड्राइंग है। थर्ड मेथड कौन सा है, freeze, freeze drying. Freeze drying इसको बोलते हैं हिमीभूत करके सुखाना। इसको हिंदी में क्या कहेंगे, हिमीभूत करके सुखाना, ड्राई करना, ये समझ लीजिए आप। अब इसके लिए क्या है, सबसे पहली बात तो यह है कि हिमीभूत करके फिर सुखाएंगे तो ये काफ़ी महंगी विधि है और केवल जो सबसे उच्च क्वालिटी की फिशेज होती है उसी के परिरक्षण में इस विधि को काम में लेते हैं। सबसे पहले क्या करते हैं, मछलियों को ठंडा करते हैं, हिमीभूत करते हैं, फिर उनका ऊर्ध्वपातन सबमिशन करके उनको सुखा देते हैं। इस विधि में बर्फ़ पिघले बिना ही वाष्प में बदल जाती है। ऊर्ध्वपातन वाला मेथड काम में आता है। यानी यहाँ पर फिश होगी, फिश होगी, फिश का आप क्या करेंगे, आ, फ्रीजिंग करेंगे। फ्रीजिंग किस में करेंगे, फ्रीजिंग, फ्रीजिंग करेंगे आइस में, और आइस के बाद में सब, आ, सब लिमेशन करेंगे यानी ऊर्ध्वपातन। ऊर्ध्वपातन का मतलब तो आप जानते ही हैं कि अगर कोई ठोस पदार्थ डायरेक्टली वेपर में कन्वर्ट हो जाए तो वो मेथड कहलाता है ऊर्ध्वपातन। तो जिस फिश को आपने बर्फ़ के अंदर फ्रीज किया था, हिमीभूत किया था, उसका फिर ऊर्ध्वपातन करते हैं, यानी इस बर्फ़ की वाष्प बना करके उड़ा देते हैं। इस तकनीक के द्वारा मछली के रंग और उसकी पौष्टिकता में कोई अंतर नहीं आएगा, अंतर नहीं आएगा। इसके बाद मछलियों को हम फ्रीजिंग चैम्बर में रख देते हैं और फ्रीजिंग चैम्बर में ऊर्ध्वपातन के बाद में जो फ्रीजिंग चैम्बर होगा, freezing, freezing chamber, freezing chamber का मतलब यहाँ पर ये समझिए कि एक ऐसा उपकरण है जिसमें टेम्परेचर जो है माइनस ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड होता है, तो उसमें रख देते हैं।
आ, ये ट्रांसफ़र कर दिया हमने, इस फ़िश को ट्रांसफ़र कर दिया है इस फ़िश को यहाँ पर, तो यहाँ आ गया और ट्रे में रख कर के वायु रहित यानी हीटिंग प्लेट पर रख कर सुखा लेते हैं। अब इसमें रख कर के फिर इसको हीटिंग प्लेट पर रखेंगे। हॉट प्लेट पर सूखने के बाद में यानी यहाँ पर हॉट प्लेट होगी और इस हॉट प्लेट पर इसको ड्राई कर लेते हैं। ड्राई करने के बाद में वातानुकूलित जो एयर कंडीशनर एसी रूम है, एसी रूम्स जो हैं उनके अंदर इसको स्टोर कर लेते हैं या पैक कर लेते हैं। तो ये जो थर्ड मेथड है वो फ्रीजिंग ड्राइंग मेथड कहलाता है, हिमीभूत करके सुखाना। सबसे पहले अच्छी क्वालिटी की फ़िश लेनी पड़ेगी आपको, फिर फ्रीजिंग करना पड़ेगा उसका आइस के साथ, फिर इस आइस में सबमिलेशन कराना, सब्लिमेशन करना पड़ेगा, ऊर्ध्वपातन की क्रिया करनी पड़ेगी, यानी ये जो आइस है, बर्फ़ है, वो सीधे ही वाष्प में बदल जाएगी और फिर उसको हम फिश को फ्रीजिंग चैम्बर में स्थानांतरित करेंगे जहाँ का temperature minus twenty degree centigrade होगा। उसके अंदर हम एक हॉट प्लेट, गर्म प्लेट के ऊपर रख करके फिश को सुखा लेंगे। सुखाने के बाद में ऐसे रूम में स्टोर कर लेंगे। इस तरह से लंबे समय तक फिश को बचा के रखा जा सकता है। तो ये चीज़ हुई हमारी। अब हम क्या करते हैं, अब हम करते हैं इसका ये कितने मेथड हो गए, थ्री मेथड हो गए, तो फोर मेथड, फोर्थ मेथड देखते हैं। फोर्थ जो है सन ड्राइंग की बात आती है। सन ड्राइंग, सन ड्राइंग का मतलब क्या होता है? धूप में सुखाना, धूप में सुखाना। सन ड्राइंग का मतलब होता है धूप में सुखाना। अब सन ड्राइंग कैसे करें? अब सन ड्राइंग का मतलब पहले तो ये समझिए कि ऐसे देश जहाँ पर के कि सूर्य की किरणें बहुत तरीके से वहाँ पर आती रहती है और जाती रहती है और आसानी से क्या है कि गर्म माहौल वो बनाती है। तो उष्णकटिबंधीय जितने भी देश है, भारत है, चीन है, जापान है आदि जो है, जहाँ सूर्य की किरणें बहुत तेज़ गति से पड़ती है, तो वहाँ पर क्या है कि जो स्मॉल साइज फिश है, स्मॉल साइज फिश, उनको क्या करते हैं हम ड्राई करते हैं। किसमें? धूप में। इसके लिए क्या करते हैं हम, जो ये फ़िश है इनको चटाई के ऊपर तीन से दस दिन तक सुखाते हैं। ये ड्राइनेस जो चलेगी तीन से दस दिन तक होगी और ये तीन से दस दिन तक चलेगी, थ्री टू टेन डेज़ तक। बीच बीच में इन्हें पलटते रहते हैं जिससे कि वो अच्छे से सूख जाए। और बड़ी मछलियों को आसानी से सुखाने के लिए आ, फिर बड़ी तो सूखने में टाइम लगेगी, तो जो लार्ज साइज, लार्ज साइज जो फ़िश होगी, लार्ज साइज फ़िश, उसके अपन सेगमेंट करेंगे, सेगमेंट यानी खंड करेंगे, या मैं कहूँ कि उसके जो है स्मॉल पीसेज करेंगे और फिर इन पीसेज को अपन क्या करेंगे, सुखा लेंगे, ड्राई कर लेंगे सन लाइट में।
और लंबे समय तक फिर इनको सुरक्षित रखा जा सकता है। तो धूप में सुखाना बहुत आसान है। ये एग्जाम्पल अगर देखें तो कहाँ पे मिलता है? जापान में, क्योंकि यहाँ पर सन खूब है, लाइट देता है, चाइना में भी, और इंडिया तो वैसे ही भगवान भास्कर की कृपा से हमेशा ही निहाल होने वाला कंट्री रहा है। तो इन देशों में सन ड्राइंग जो मेथड है उसके द्वारा मछलियों को सुखाया जाता है। अब हम क्या करते हैं, अगला देखते हैं मेथड, और वो है सन करिंग। हम पांचवा मेथड देखते हैं अब, सन करिंग। सन करिंग जो मेथड है इसको हम बोलते हैं सन करिंग का मतलब सूर्य उपचार। सूर्य उपचार, सूर्य उपचार मेथड को धूप में साधारण तरीके से सुखाने के स्थान पर इस विधि में क्या करते हैं, मछली के अधर भाग को काट करके अंतरांग अंग और गिल निकाल दिए जाते हैं। तो आप ये समझिए कि ये जो फिश होगी, फिश का जो वेंट्रल पार्ट होगा, वेंट्रल का मतलब नीचे वाला यानी अधर पार्ट, वेंट्रल पार्ट होगा, वेंट्रल पार्ट से उसको कट करेंगे और कट करके हम क्या निकालेंगे, कट करके आ, हम आ, उसकी एलिमेंट्री कैनाल यानी आहार नाल प्लस गिल्स, एलिमेंट्री कैनाल है, आहार नाल है, प्लस इंटरनल ऑर्गन है, इंटरनल ऑर्गन, इनको क्या कर देंगे, आउट कर देंगे। और आउट करने के बाद में इसे धोएंगे, धोकर के फिर ये जो फिश थी इसके साथ में साल्ट मिला लेंगे। ये सारा काम कर लिया, उसके बाद में जो फिश होगा उसके साथ में हम साल्ट प्लस फिश का एक रेशियो करेंगे। जो ये साल्ट वन अपॉन थ्री से one upon one ratio eight तक, इस अनुपात में हम क्या है कि नमक को और मछली को रगड़ करके आपस में रख देंगे। नमक का अनुपात मछली के आकार पर निर्भर करता है, अगर बड़ी मछली है तो ज़्यादा नमक चाहिए, छोटी मछली है तो कम नमक चाहिए। तो इसे हम बोलते हैं सन क्योरिंग। ये पांचवा मेथड हो गया हमारा सन क्योरिंग का। अब हम अगला मेथड देखते हैं। जो अगला मेथड है हमारा वो है मोना क्योरिंग। छठा मेथड कौन सा है, मोना क्योरिंग। ये हमारा अगला मेथड है मोना उपचार। ये सूर्य उपचार की तरह ही है, लेकिन इसमें आरनार और गिल को मछली से काट करके निकालने के स्थान पर मुंह की तरफ से ही निकाल दिया जाता है। यानी ये और ये सेम ही मेथड है, आ, लेकिन इसमें क्या है कि आ, आहार नाल और गिल को मछली काट कर निकालने के बजाय हम क्या करते हैं, मुख की तरफ से उनको खींच के बाहर निकालते हैं। इसमें तो क्या है, नीचे से अधर पार्ट को चीरते हैं, जबकि इसमें जो फिश है उसकी माउथ को, माउथ साइड से एलिमेंट्री कैनाल को आउट करते हैं। तो ये जो मेथड होगा वो क्या कहलाएगा, मोनाक्योरिंग कहलाएगा। फिर इसकी आहार नाल रही जो मछलियाँ उनको धो करके नमक लगा करके सुखा देते हैं और उसको फिर लंबे समय तक प्रिजर्व रखा जा सकता है। एक होता है आपके जो अगला आ, आपका मेथड है वो कौन सा है, देखिए यहाँ सातवां मैं मेथड बताता हूँ प्रिजर्वेशन का, वो है wet, wet curing, wet curing इसको बोलते हैं हम नम उपचार। क्या बोलते हैं? नम उपचार। ऊपर वाले को मोना उपचार बोला, उससे पहले हमने सूर्य उपचार बोला, नम उपचार। इसमें क्या करते हैं, अधिक वसा वाली मछलियों के उपयोग, यानी जिनमें more fatty, more fatty fishes preservation, preservation के लिए जो मेथड काम में आता है वो नम उपचार होता है। इसके बारे में आपको ज़्यादा कुछ समझने की ज़रूरत नहीं है। अब हम क्या करते हैं, आठवां देखते हैं, आ, जो प्रिजर्वेशन का मेथड है वो है साल्टिंग। अरे साल्ट का नाम तो सुना होगा, और साल्ट तो लवण होता है, और इसको बोलते हैं लवणन मेथड, लवणन विधि। उसके द्वारा इसको हम जो है मछली का प्रिजर्वेशन करते हैं। इसमें क्या होता है, जो NaCl है, NaCl यानी सोडियम क्लोराइड की सहायता से हम जो फिश है, जो फिश होती है उसको लगा करके ओस्मोसिस करते हैं। ओस्मोसिस, ओस्मोसिस करने से क्या होगा, इससे निर्जलीकरण हो जाएगा, डिहाइड्रेशन हो जाएगा, फिश का डिहाइड्रेशन हो जाएगा, निर्जलीकरण हो जाएगा, और निर्जलीकरण होने की वजह से उसमें पानी की मात्रा कम हो जाएगी। यदि साल्टिंग की प्रक्रिया तेज गति से हो तो इस प्रक्रिया में रोगाणु भी मर जाते हैं और गलने की क्रिया जो रुक जाती है। मछली का अगर हम सिर काट दें या आहारनाल निकाल दें, उसके बाद में मछली को भली भांति धो करके अतिशीघ्र लवणन कर देते हैं, इसे सबसे अच्छा मेथड माना जाता है। तो इसमें क्या है कि फ़िश को काटोगे आप, काटने के बाद में उसके आहारनाल निकालोगे, सिर को काट दोगे, आहारनाल को निकाल दोगे, फिर भली भांति उसको हाँ साफ़ करके और उसके अंदर आप एन का लेप कर देंगे तो इससे उसका जो है फ्रीजिंग हो जाएगा, यानी प्रिजर्वेशन हो जाएगा। इसके लिए कई मेथड है। एक तो सूखी विधि होती है मछली और नमक को एक साथ एक परत के रूप में लगा करके। एक दूसरी होती है लवण जल विधि। इसमें क्या करते हैं, नमक और हल्का नमक लेते हैं और एक सांद्र नमक लेते हैं, दोनों को रेशे में मिलाते हैं। और एक तीसरा होता है कि मछली को डायरेक्ट नमक लगा देते हैं, जिससे कि लवण जल में रखते हैं उसके बाद में। और एक होता है ठंडी विधि, जिसमें कि मछली के ऊपर बर्फ़ रखे, रखेंगे और नमक फैला देते हैं, यानी मछली ली, मछली के ऊपर आपने नमक फैलाया, नमक फैला करके उसके ऊपर बर्फ़ रख दिया। हल्के और ठंडे लवणन प्रक्रिया ठंडे कमरे में, यानी जहाँ तापमान जो है ज़ीरो से दो डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है, वहाँ पर ऐसा होता है। तो यहाँ पर क्या करते हैं हम, फ़िश जो है, फ़िश के साथ में साल्ट लगा देते हैं, उसको रख देते हैं। कई बार साल्ट के साथ में आइस के साथ में दबा दिया जाता है। तो ये एक तरह की विधि है। तो इसे हम कहते हैं साल्ट के मेथड को यूज़ करते हुए लवणन प्रक्रिया को जारी रखना या उसको प्रिजर्वेशन के रूप में काम में लेना। इसके बाद में है स्मोकिंग। स्मोकिंग एक मेथड है प्रिजर्व करने का। स्मोकिंग, इसको बोलते हैं हम धूमन। स्मोकिंग, लकड़ी के धुएँ से मछली के परिरक्षण को मछली का धूमन कहते हैं। यानी हम क्या करते हैं स्मोकिंग में, आ, आप जानते हैं कि आ, जो मछली है अगर वो बाहर रहेगी तो उसके ऊपर कीट पतंगे और जैसे मक्खियाँ वगैरह भिनभिनाती रहेगी। तो वुड जो होती है उससे स्मोक पैदा करते हैं वुड को जला करके, और स्मोक पैदा करके जो फिश जो है उसका प्रिजर्वेशन करते हैं। तो ये मेथड क्या कहलाएगा, स्मोकिंग कहलाएगा। इस विधि के द्वारा हमें क्या क्या करना है, धुएँ का तापमान और प्रवाह नियंत्रित होना चाहिए, और जो धुआँ बन रहा है वो गर्म या ठंडा हो सकता है। ठंडे धु ठंडा अगर धुआँ बना रहे हो आप उसे, तो नमक लगा करके मछली को सुखाना है पहले, फिर बिना धुएँ की आग पर 38 डिग्री सेंटीग्रेड तक उसको धुआँ देना है। गर्म धुएँ की बात करें तो ताज़ा मछली को 130 डिग्री पर तेज़ आग पर रखते हैं, 40 डिग्री पर उसको धुआँ दिया जाता है। बड़े पैमाने पर औद्योगिक धूमन भी किए जाते हैं। बड़ी बड़ी इंडस्ट्री होती है जहाँ ये स्मोकिंग मेथड को काम में लिया जाता है। वहाँ स्मोकिंग जो है यंत्र लगा होता है और सूर्य के प्रकाश का उचित प्रबंध वहाँ होता है। दूसरा जब विश्व युद्ध हुआ था तो उस समय मछलियों के परिरक्षण के लिए ये विधि ही धूमन वाली ही काम में ली गई थी, किंतु आधुनिक काल में इसके लिए फ़िश इंडस्ट्री बनी हुई है और वहाँ पे सारे काम होते हैं। लेकिन सेकेंड वर्ल्ड वार के टाइम में जो स्मोकिंग मेथड था वो प्रिजर्वेशन के रूप में मछलियों के काम में आया था और बहुत ज़्यादा इसको इस्तेमाल किया था। एक आपके अंतिम मेथड है प्रिजर्व करने का, वो अंतिम मेथड भी हम देख लेते हैं यहाँ पर। और अंतिम जो दसवां मेथड है वो क्या है, आपकी कैनिंग है। कौन सा मेथड है? कैनिंग। कैनिंग का मतलब होता है डिब्बाबंदी। कैनिंग का मतलब क्या होता है भाई? डिब्बाबंदी होती है, डिब्बा बंदी। कैनिंग का मतलब क्या होता है? डिब्बाबंदी होती है। तो मछली को डिब्बाबंद करने की विधि काफ़ी लंबी, जटिल और समुन्नत है। कैनिंग जो है, जो कैनिंग है, मछली को डिब्बाबंद करने की विधि सबसे ज़्यादा जटिल है। इसमें क्या करते हैं, मछली का सिर और उसके अंतरांग निकाल करके मछली को लवणीय जल में रखते हैं, फिर धोते हैं, फिर सुखाते हैं, फिर पानी निकालते हैं। देखिए क्या क्या काम हो गए। सबसे पहले फिसले हो गए, यानी ये मछली हो गई। मछली के बाद में उसका हेड प्लस एलिमेंट्री कैनाल, इनको हमने कर दिया है आउट। आउट करने के बाद में जो फिश बची है, आउट करने के बाद में जो ये फिश बची है इसे हम साल्टी वाटर में रखते हैं। साल्टी वाटर यानी नमक के घोल में, जल में। फिर साल्टी वाटर में इसको वॉश करते हैं, धो लिया। धोने के बाद में हमने इसको कर दिया है वॉश, सॉरी वॉश तो हम कर चुके हैं इसको ऑलरेडी। अब हम इसको ड्राई करेंगे, सुखाएंगे। क्या करेंगे? सुखाएंगे। सुखाने के बाद में पानी निकालने के लिए ड्राई कर दिया, फिर भी हमने साल्टी वाटर से धोया है, तो उसके बाद में इसमें जैतून का तेल लेंगे, जैतून ऑयल। जैतून का जो तेल है वो कितनी देर तक लेना है? दो से पाँच मिनट तक। दो से पाँच मिनट तक ये जैतून का तेल आ, हम इनके लगाएंगे, जिससे क्या है, रहा सहा वाटर भी बाहर आ जाएगा। और फिर इस फिर इसको हम जैतून के तेल से भरे हुए डिब्बों में बंद करके सील बाजार, यानी जैतून जो ऑयल है, जैतून तेल, इससे भरे हुए जो डिब्बे होंगे उसके अंदर हम फिश को डालेंगे और फिश को डाल करके फिर हम उसको क्या कर देंगे, फिर उसको हम क्या कर देंगे, प्रिजर्व कर देंगे या संरक्षित कर देंगे।
तो डिब्बाबंदी जो विधि है ये पूरे वर्ल्ड में सब जगह एक देश से दूसरे देश में ट्रांसपोर्ट के समय या मैं कहूँ कि एक स्थान से दूसरे स्थान तक लंबे समय तक प्रिजर्व रखने के लिए मछली का जो डिब्बाबंदी है उसमें जो डिब्बा होता है उसके अंदर जो लिक्विड है वो जैतून का तेल होता है और उस जैतून के तेल में एक ऐसी फ़िश जिसके कि हेड को, उसके एलिमेंट्री कैनाल को, उसके आंतरांगों को निकाल करके उसे साल्टी वाटर से वॉश किया गया था और उसे सुखा करके जैतून ऑयल का लेप करके फिर जैतून के ऑयल में डुबो करके उसको एक्सपोर्ट किया गया था। तो ये जो मेथड है ये कहलाता है आपका कैनिंग मेथड। कौन सा कहलाता है? कैनिंग मेथड कहलाता है। तो आज के जो ये वीडियो था हमारा, इस वीडियो में हमने दस ऐसे तरीके खोजे, दस ऐसी विधियाँ देखी जो कि मछलियों के परिरक्षण की विधियाँ हैं, जिसमें पहला आपने देखा है रेफ्रिजरेशन यानी प्रशीतन करते हैं, दूसरा आपने देखा है डीप फ्रीजिंग, और डीप फ्रीजिंग का मतलब गहन हिमीकरण, तीसरा आपने देखा है फ्रीज ड्राइंग, इसका मतलब हिमीभूत करके हम सुखाते हैं मछली को, और चौथा आपने देखा है सूर्य के प्रकाश में अगर किसी चीज़ को सुखाते हैं तो वो सन डाइंग में आता है, और एक पांचवा हमने देखा था सन क्योरिंग, सूर्य के उपचार में। एक छठा मेथड जो आपने देखा वो था मोना क्योरिंग, और सातवां वेट क्योरिंग, आठवां में आपने लवणन देखा जिसमें कि साल्टिंग मेथड को काम में लिया है हमने, और नोवा जो है स्मोकिंग हो गया। स्मोकिंग का मतलब आप जानते हैं धुआं करके लकड़ी के द्वारा। आजकल तो क्या है कि धूमन उपकरण आ गए हैं, बड़े-बड़े देशों में लगे हुए हैं। सेकेंड वर्ल्ड वार के समय आ, इसी मेथड को यूज़ किया गया था। तो ये एक इसका स्पेशल है during, during second world war, second world war this method is mostly use. And अंतिम जो है डिब्बाबंदी, जिसमें कि आपने जैतून का तेल वाला उदाहरण देखा है और जैतून के तेल में किस तरह से हम इसको प्रिजर्व करते हैं। तो आज की वीडियो में हमने जो वीडियो नंबर पाँच था Fish Culture का, उसमें ये समझने का प्रयास किया है कि वो कौन-कौन से मेथड हैं प्रिजर्व करने के, जिसको लेकर के हम डीप फ्रीजिंग और फिश फ्रीजिंग को कंप्लीट करते हैं। अगले वीडियो में फिर से हम एक नए टॉपिक को लेकर के हाजिर होंगे। तब तक के लिए आप सबका शुक्रिया और नमस्कार, धन्यवाद।